हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे फर्दर हिस्ट्री के बारे में। इससे पहले की जो वीडियो थी उसमें मैं आपको बता चुका हूँ कि Maurya Period तक एंशिएंट जो हिस्ट्री आती है उसके अंदर क्या-क्या इम्पोर्टेंट टॉपिक्स आते हैं और कौन-कौन से इम्पोर्टेंट किंगडम्स आते हैं और कौन-कौन से इम्पोर्टेंट किंग्स आते हैं। तो आपको इससे पहले की वीडियो Part-1 में मैंने बताया था कि अप टू Maurya Period को हम कैसे तैयार करेंगे। ठीक है, अब हम Part-2 में आते हैं और Part-2 आता है अपने आप में अकेला है ये post Maurya Period। ठीक है, तो मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि कोई चीज़ अगर आपको नहीं समझ में आ रही है तो उनको पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए, और जब आप उनको पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं तो आपके लिए काफ़ी हद तक आसान हो जाती है। अगर मैं रिवीजन की बात करूँ तो अगर मैं पिछली वीडियो की कुछ टॉपिक्स की बात करूँगा तो आगे चल के आप लोगों से डिस्कस करूँगा एज ए रिवीजन कि भाई कौन किसके बाद किस किस तरह से आया। ठीक है, उम्मीद है आप लोगों ने पीछे की वीडियो देखी होगी और वो आप लोगों को पसंद आई होगी, और ये पार्ट भी आपको काफ़ी पसंद आने वाला है क्योंकि ये ऊपर से जितनी भी चीज़ें मैंने यहाँ पर बताई हैं ये हमेशा क्वेश्चंस के अंदर पूछी जाती हैं, हमेशा आई हुई हैं, और इसके अंदर आप जब आप डीप में जाते हैं तो और ज़्यादा आपको पढ़ के हिस्ट्री के बारे में पता चलता है। तो आइए बिना समय वेस्ट किए हम डिस्कस कर लेते हैं post Mauryan Period के बारे में। एक्चुअली हुआ क्या था कि अशोक, जिसके बारे में हम पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं कि अशोक एक सम्राट अशोक के नाम से जाना जाता था और एक बहुत ही अत्यंत शक्तिशाली शासक साबित हुआ था। लेकिन मौर्यन एम्पायर का जो सबसे लाइक बेस्ट रूलर काउंट हुआ, लास्ट बेस्ट रूलर जो काउंट हुआ वो अशोक हुआ। उसके बाद क्या हुआ, सम्राट अशोक के बाद मौर्यन एम्पायर का डाउनफॉल शुरू हो गया। उसके बाद कोई उतना शक्तिशाली शासक नहीं उभर के आया। उसका रीजन ये रहा कि ये post Mauryan Period आया और डिक्लाइन ऑफ मौर्यन एम्पायर जो शुरू हो जाता है वो अशोक के बाद शुरू हो जाता है। अब इसमें जितने भी लोग मिलेंगे ना, ये जितने भी हैं ये मौर्यन एम्पायर के टाइम में कहीं ना कहीं के रूलर्स थे, और जैसे ही कोई शक्तिशाली शासक अगर नहीं रहता है ना तो उसके क्षेत्र को कब्जा करने के लिए उसके आसपास के जो शासक होते हैं वो पूरी तैयारी कर लेते हैं, और यही post Mauryan Period के दौरान हुआ। आप देखिए post Mauryan Period को भी हम दो भागों में बांटेंगे। पहले भाग को हम यहाँ पर पूरी तरह डिस्कस करने वाले हैं कि कौन-कौन से इम्पॉर्टेंट भाग हैं और उसमें कौन-कौन से रूलर्स हैं। दूसरा भाग जो आएगा वो फॉरेन इन्वेडर्स का आएगा, है ना। तो ये Post Mauryan Period का फॉरेन इन्वेडर्स हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है, अगली वीडियोज में डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये अपने आप में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो अभी हम ऊपर की चीज़ों को जान लेते हैं कि सेकंड ट्रैक पे हमें कैसे चलना है हिस्ट्री के अंदर। तो पोस्ट मौर्यन का को दो पार्ट में हम बांट, बांट देते हैं, एक बांटते हैं इंडियन रूलर्स में और दूसरा बांट देते हैं भाई फॉरेन इन्वेडर्स में। तो इंडियन रूलर्स में सबसे पहले जो मौर्यों के बाद आए वो आए शुंग डायनेस्टी। कौन आए? शुंग डायनेस्टी। क्योंकि आपने पीछे जो डायनेस्टीज के बारे में पढ़ा है तो ये जरूर पूछता है कि मौर्य एम्पायर के बाद कौन शासक बना, कौन सी डायनेस्टी आई, तो शुंग डायनेस्टी ने उनको सक्सीड किया। फिर शुंगों के बाद कौन आए? शुंगों के बाद आए कंडो, ठीक है, कंडो डायनेस्टी आए। और कंडोज के बाद आए सातवाहंस। कौन आए? सातवाहंस। तो ये तीन डायनेस्टी है। अब ये देखिए, ये मौर्यन पीरियड के दौरान भी रूलर्स थे और ये अलग-अलग क्षेत्रों में थे। जैसे अगर हम शुंग डायनेस्टी की बात करते हैं तो विदिशा जगह है मध्य प्रदेश के अंदर, तो जो मध्य प्रदेश का क्षेत्र था, विदिशा का क्षेत्र था, उस पर शुंगों का कब्जा था, ठीक है, मौर्यन एम्पायर के अंदर। मौर्यन एम्पायर का डाउनफॉल का एक मेजर कॉज जो बना वो ये था कि सेंट्रलाइज रूलिंग, ठीक है ना, सेंट्रलाइज रूलिंग। ये क्या होता है? सेंट्रलाइज रूलिंग होता है कि सारी शक्तियां जो हैं वो राजा के हाथों में रहती है, ठीक है। राजा ने अपने लोगों को अलग-अलग जगह पे अपॉइंट किया था, लेकिन they were not decision makers without the permission of king. तो इसको हम कहते हैं सेंट्रलाइज रूलिंग, ठीक है ना। तो उस समय क्या हुआ कि ये लोग उन्हीं के अंडर में या उन्हीं के क्षेत्र में काम करते थे। अब जैसे ये पुष्यमित्र शुंग थे, ये ब्राह्मण जाति के थे, आप इसको समझिएगा थोड़ा सा, ब्राह्मण जाति के थे, ठीक है ना। और आप लोगों को पता ही है कि अशोक ने बाद में जा करके क्या कर लिया था, बुद्धिज्म ज्वाइन कर लिया था। तो जैसे ही बुद्धिज्म ज्वाइन किया तो ये सारी जो जनता है ये ब्राह्मण की है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं ब्राह्मण डाउनफॉल आने लगे बुद्धिज्म की वजह से। तो इन लोगों ने फिर अशोक के जाने के बाद ब्रह्मत्व को यानी ब्राह्मण, अ, बिरादरी को आगे बढ़ाने का सोचा, जिनमें से पुष्यमित्र शुंग थे, ठीक है ना। और वो यहाँ के रूलर थे उस समय। और जो मौर्यन एम्पायर का अंतिम शासक है ना, मौर्यन एम्पायर का लास्ट रूलर कौन था? Mauryans last ruler आपको पीछे बताया था बृहद्रथ था, बृहद्रथ था, ठीक है ना। इस बृहद्रथ की हत्या करके पुष्यमित्र शुंग ने शुंग डायनेस्टी की नींव रखी, ठीक है ना। पुष्यमित्र शुंग ने शुंग डायनेस्टी की नींव रखी। तो इसको कहा जाता है कि भाई शुंग डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे? तो शुंग डायनेस्टी के फाउंडर थे पुष्यमित्र शुंग। और इनकी राजधानी क्या थी? इनकी राजधानी शुरू में पाटलिपुत्र थी और बाद में इन्होंने शिफ्ट करके विदिशा कर दी थी। शुरू में क्या थी? पाटलिपुत्र थी और बाद में इन्होंने विदिशा कर दी थी। अब पुष्यमित्र शुंग के बारे में हम तब पढ़ेंगे, अभी मैं आपको टॉपिक्स नहीं पढ़ा रहा हूँ, अभी आपको मैं हिस्ट्री इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ कि आपको पढ़ना क्या है और उस इंट्रोडक्शन पार्ट से किस तरह से क्वेश्चंस बनते हैं ये मैं आपको बता रहा हूँ। और इन बातों को आप याद रखिएगा क्योंकि अंदर के क्वेश्चंस सेकेंडरी है, प्राइमरी इन्हीं के बारे में पूछता है कि कौन किसके बाद आया, कौन कब आया, कौन किसके पीछे था, किसका बेटा कौन था, किसका बाप कौन था। तो पुष्यमित्र शुंग के बाद आते हैं अग्निमित्र, ठीक है ना। अग्निमित्र ये पुष्यमित्र के बेटे थे, ठीक है ना, पुष्यमित्र के बेटे थे। तो आपको मैं पहले भी बता चुका हूं कि इतिहास उन्हीं को याद करता है जो कुछ करते हैं, या इतिहास उनको याद करता है जो नष्ट करते हैं। भोगियों को इतिहास कभी याद नहीं करता, ठीक है ना। तो अग्निमित्र जो है ये इनके दूसरे बेटे थे, इन्होंने भी शुंग डायनेस्टी का विस्तार करने में काफ़ी मतलब, अ, अ, सहयोग दिया। अब अग्निमित्र को एक आगे और नाम आ जाता है मालविका, ठीक है, मालविका, ठीक है। और यहाँ से इन दोनों के नाम को मिला करके एक पोयम है मालविका अग्निमित्रम, ये एक किताब है, ठीक है ना, जिसमें इनके बारे में एक पोयम भी लिखी गई है मालविका अग्निमित्रम, और इसके रचयिता हैं कालिदास, ठीक है ना। तो हम आगे पढ़ेंगे इनके बारे में जब कालिदास आएंगे। तो इन्हीं से संबंधित मालविका अग्निमित्रम जो है उसके रचयिता कालिदास हैं। तो ये एक प्रेम प्रसंग है जिन्होंने इसके बारे में लिखा है, ये हम आगे डिस्कस करेंगे। और इन्हीं की इस पुस्तक से भी पता चलता है कि शुंग डायनेस्टी थी, है ना, और उसमें अग्निमित्र नाम का कोई शासक भी था, ठीक है। तो आगे इनके बारे में हम पढ़ेंगे तो उसमें डीप पढ़ेंगे कि इनके रिसोर्सेज क्या हैं, कैसे पता चलते हैं कि शुंग डायनेस्टी, कण्व डायनेस्टी या सातवाहन वगैरह थे। अभी सिर्फ इंट्रोडक्शन है। अब इसके बाद अग्निमित्र के बाद आते हैं वसुमित्र, ठीक है ना। अग्निमित्र के बाद आते हैं वसुमित्र। और वसुमित्र यानी कि शुंग डायनेस्टी में ओवरऑल आपको 10 शासक मिलेंगे और 10 शासक के बाद वसुमित्र के बाद कोई भी रूलर्स की पुष्टि पूर्ण रूप से नहीं की जाती है, है ना। वसुमित्र के बाद कोई भी जो रूलर्स बनते हैं, राजा बनते हैं, उनके बारे में बहुत ज़्यादा इतिहासकारों के बारे में, इतिहासकारों के द्वारा नहीं बताया गया है। तो वसुमित्र के बाद आते हैं देवभूति, ठीक है ना। अब ये मान लीजिए कि देवभूति इसलिए याद किए जाते हैं क्योंकि एज ए लास्ट रूलर होता है। तो आप ध्यान रखिएगा कि शुंग डायनेस्टी किस क्षेत्र में थी, तो विदिशा एमपी में थी। इसकी कैपिटल पाटलिपुत्र थी शुरू में और बाद में विदिशा हो गई थी। फाउंडर थे पुष्यमित्र शुंग, ठीक है, ब्राह्मण जाति के थे। अग्निमित्र इनके आगे बेटे थे, ठीक है। फिल्मालविका अग्निमित्रम इनके नाम पे किताब लिखी गई थी, कालिदास ने लिखी। वसुमित्र आगे के राजा बने। ऐसे 10 राजा आए आगे और टोटल ओवरऑल पुष्यमित्र शुंग से लेके और देवभूति तक। और इस डायनेस्टी के अंतिम शासक थे देवभूति, जिनकी हत्या कर दी किसने? वासुदेव ने, ठीक है ना। जिनकी हत्या कर दी किसने? वासुदेव ने, जो कि कंडो डायनेस्टी के फाउंडर थे। कौन थे? कंडो डायनेस्टी के फाउंडर थे। और कंडो डायनेस्टी की कैपिटल क्या थी? कंडो डायनेस्टी का रूलर, रूलिंग एरिया क्या था, है ना, तो वो पाटलिपुत्र था, ठीक है ना। कंडो डायनेस्टी, यहाँ देखिए, यहाँ विदिशा था और कंडो पहले से पाटलिपुत्र के क्षेत्र में था। तो कंडो पे बहुत ज़्यादा आपको कुछ नहीं मिलेगा। आप जाएंगे यहाँ पर वासुदेव इसके फाउंडर मिलेंगे। इन्होंने इनके क्षेत्र, इनको, इनकी हत्या करके इनके क्षेत्रों पे कब्जा किया। फिर दूसरे नंबर पे आपको भूमि मित्र मिलेंगे, फिर नारायण मिलेंगे, ठीक है, और फिर सुशर्मन मिलेंगे। तो इसमें दो इंपॉर्टेंट आते हैं, एक तो सुशर्मन आते हैं और एक वसुदेव आते हैं, ठीक। ये दोनों नाम क्योंकि एक फाउंडर हैं और दूसरे अंतिम रूलर हैं। अब देखिए सुशर्मन, अब इसके बाद आता है सातवाहन डायनेस्टी, ठीक है ना। तीसरे नंबर पे बनती है सातवाहन, और इनका रीजन मौर्यन पीरियड के दौरान क्या था? मौर्यन पीरियड के दौरान इनका रीजन था दक्कन का, यानी सेंट्रल इंडिया और डेक्कन प्लेट्यूज जब आप ज्योग्राफी में पढ़ते हैं तो वो दक्कन का पठार, ठीक है ना। तो दक्कन वाला एरिया और सेंट्रल, जिसमें महाराष्ट्र भी आ जाता है, ठीक है ना, महाराष्ट्र है, नीचे का दक्षिण का कुछ क्षेत्र आ जाता है। तो बेसिकली आप महाराष्ट्र वाले रीजन को पकड़ सकते हैं। तो डेक्कन में अब इसकी कैपिटल क्या थी? सातवाहन की कैपिटल थी प्रतिष्ठान, ठीक है ना, प्रतिष्ठान। और उनकी दूसरी राजधानी क्या थी? सेकंड कैपिटल अमरावती। अब अमरावती क्यों रखा गया था दूसरी कैपिटल? ये जो सातवाहन थे ना, इनको आंध्र सातवाहन भी कहा जाता है।
क्या कहा जाता है? आंध्र सातवाहन भी कहा जाता है और ये आंध्रा से बिलोंग करने वाले माने जाते हैं। तो इनकी उस वहां की देखरेख करने के लिए इनके पास दूसरी कैपिटल थी अमरावती। ठीक है, इसके फाउंडर कौन थे? इसके फाउंडर थे सिमुक। फाउंडर कौन थे? सिमुक। याद रखिएगा, इनके अंदर पोस्ट मौर्यन पीरियड के अंदर इन तीन डायनेस्टीज के आपको फाउंडर और लास्ट रूलर ही अक्सर पूछे जाते हैं। तो सिमुक इसके फाउंडर थे। इनके बाद जैसे सत्रहवें नंबर पे एक प्रसिद्ध राजा आता है हल्ला, फिर तेईसवें पर ये इंपॉर्टेंट आ जाते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं गौतमी पुत्र सतकर्णी। ठीक है ना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं गौतमी पुत्र सतकर्णी, इनकी चर्चा होती है। फिर इनके बाद आते हैं वशिष्ठ पुत्र, है ना, पुलमावी, वशिष्ठ पुत्र पुलमावी। और वशिष्ठ पुत्र पुलमावी के बाद यहाँ पर आते हैं सतकर्णी, ठीक है ना, खाली सतकर्णी और सतकर्णी आएंगे, ठीक ना। तो ये हुआ कि भाई गौतमी पुत्र सतकर्णी, फिर वशिष्ठ पुत्र जिनको पुलमावी कहा जाता है, और फिर सतकर्णी, और इसके बाद आते हैं आपके यज्ञश्री सतकर्णी, है ना, यज्ञश्री सतकर्णी। इसमें ये इंपॉर्टेंट है, आपको मैं सिमुक के बारे में इंपॉर्टेंट लिख देता हूँ, ठीक है। यज्ञश्री सतकर्णी कोई खास नहीं, लेकिन इनको क्या कहा जाता है, लास्ट ग्रेट रूलर के तौर पे याद किया जाता है, जो कि सत्ताईसवें राजा थे। यज्ञश्री सतकर्णी सत्ताईसवें शासक थे जो आंध्र सातवाहन के लास्ट ग्रेट रूलर थे। अब इसके बाद लास्ट में आ जाइए, लास्ट रूलर में आ जाते हैं विजया, ठीक है ना, विजया, ठीक है ना। तो याद रखिएगा कि आंध्र सातवाहन के अंतिम शासक थे Vijaya, last ruler, last great ruler कौन थे, सत्ताईसवें नंबर पे यज्ञश्री सतकर्णी। मोस्ट इंपॉर्टेंट में कौन आता है, गौतमी पुत्र सतकर्णी, और फाउंडर में आते हैं सिमुक। तो ये आपको याद रखना है। अब देखिए, अब कभी ना कभी किस इनका भी अंत होता है, एक समय में सातवाहन का अंत होता है, और ये किसके द्वारा सक्सीड किए जाते हैं, तो महाराष्ट्र का जो क्षेत्र आता है, इनके महाराष्ट्र के क्षेत्र को वकाटक लोग, वकाटक डायनेस्टी के लोग इन पे कब्जा करते हैं, और आंध्र प्रदेश के क्षेत्र को इशुवाकु, इशुवाकु लोग कब्जा करते हैं। तो इशुवाकु लोग यहाँ आंध्र प्रदेश के क्षेत्र पर शासन करने लगते हैं सातवाहन के बाद, और वकाटक जो हैं इनके महाराष्ट्र के क्षेत्र पर शासन करने लगते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट रूलर्स थे, ये इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज थी कहाँ की, पोस्ट मौर्यन पीरियड की, ठीक है। इसमें दूसरा पार्ट जो है वो फॉरेन इन्वेडर्स हैं, जो मैं अगली वीडियो में डिस्कस करूंगा। और फॉरेन इन्वेडर्स में आते हैं इंडो ग्रीक्स, ठीक है। हम पहले भी इंडो ग्रीक्स के बारे में सुन चुके हैं। अगर आपने सुना है कि पहले की वीडियो में इंडो ग्रीक्स के बारे में कहाँ बात हुई है तो आप प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। इंडो पार्थियंस के बारे में हम डिस्कस करेंगे, ये लोग कौन थे, ये लोग कौन थे। शक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। बट इन सब में ओवरऑल जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आएगा वो कुषान्स आएंगे, है ना। अगर फॉरेन इन्वेडर्स में मोस्ट इंपॉर्टेंट अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें देखनी है तो आपको कुषान्स देखने पड़ेंगे। कुषाण डायनेस्टी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये हम आपको अगली वीडियो में इस पर डिस्कशन करेंगे। तब तक के लिए जैसे आपने पहली वाली वीडियो को देख के उस पर काम किया होगा, उनके राजाओं के बारे में स्टडी किया होगा, आप प्लीज़ इन राजाओं के बारे में पढ़िएगा, ताकि जब हम इन राजाओं के बारे में इंडिविजुअल डिस्कशन करें तो कुछ चीज़ें आपकी हों और कुछ नई चीज़ें हमारी तरफ से भी उसके अंदर इंक्लूड हो जाए, तो आप उन चीज़ों को अच्छी तरह से याद रख सकें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।